आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट विडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनेट करें इसका वर्ग, दन 3X का वर्ग तो और इसका आउकलन किया जाए, F-X तो वो क्या मिलेगा, 3-2 नहीं, 6X दन 2, ये हमें मिलेगा तो हमें क्या करना है, कि हमें 5X रिण 2 को ऐसा तोड़ना है, कि वो 6X दन 2 के भी वराबर आए और हम इसे आगे इस तरह से हल कर सकते हैं, T मानके, क्योंकि इसका जो हर है, उसका ओकलन क्या है, 6X दन 2 आएगा, तो हम इसे इस रूप में यदि बदल दे, तो इसका ओकलन असानी से किया जा सकता है, तो देखिए, अब क्या करेंगे इसे हल करने के लिए, तो हम यहां कर 6 बटा 6 का गुणा कर देते हैं, तो 5X रिन 2 कुष्टक में है, गुणा 6 बटा DX पूरे का बटा 1 दन 2X दन 3X का वर्ग, बराबर, यहां से क्या हो जाएगा, 6 का गुणा हो जाएगा, और 1 बटा 6 बाहर हो जाएगा, तो जाएगा 6 पंचे 30X रिन 6 दनी 12 गुणा DX पूरे क अगर दिया इसे, तो अब देखिए दोस्तों, यहां से 1 बटा 6, हमें क्या चाहिए, हमें ध्यान रखना है कि हमें चाहिए 6X दन 2 के रूप में, तो मैं क्या कर सकता हूँ, 30X रिन धन 10, यह लिख सकता हूँ, रिन 12, पूरे का बटा, 3X का वर्ग धन 2X दन, यहां पर मैंन ऐसे किया, तो यह बन जाएगा, अब 1 बटा 6, यह क्या बन गया, 30X धन 10, और यह हो गया, रिन 22, कुछ टक में, पूरे का बटा DX, गुणा, पूरे का बटा 3X का वर्ग धन 2X धन 1, गुणा DX, यह मिल गया, तो अब देखिए, यहां पर से 30X धन 10, पूरे का बटा 6, एक हो हो जाएगा, तो दो भाग में बाट सकते हैं हम इसे, तो दो भाग में बाटने के लिए, यह हो जाएगा, एक बटा 6 गुणा, यहां पर से में 5 उबहनिस ले रहा हूं, तो 5 गुणा 6, क्या होगा, 6X धन 2, 5 उबहनिस ले पर 6 धन 2 आएगा, 30X धन 10 में, गुणा DX, पूरे यह आएगा, तो इस प्रकार, अब यह अलग-अलग हो गया, तो यह बन गया, 5 बटा 6 गुणा 6X धन 2, गुणा DX, पूरे का बटा 3X का वर्ग धन 2X धन 1, यह क्या हो गया, यह 2 से 11 बार में, 2 से 3 बार में, 11 बटा 3, गुणा DX, बटा 3X का वर्ग धन 2X धन 1, अब हम इसे अलग-अलग करके हल कर सकते हैं, तो आई बराबर क्या रहा है, पहले भाग को, इस जो पहला भाग है, उसे मैं ले लेता हूँ, I1, दूसरा भाग है, उसे ले लेता हूँ, I2, यह लिख सकते हैं, तो अब हम इने अलग-अलग हल करेंगे, तो I1 बराबर क्या है, यह 5 बट इसे मैं लेता हूं मान लेता हूं हर को माना तीन एक्स का वर्ग धन दो एक बराबर टी ऐसा क्यों कर रहा हूं को एक्स का अंश है वो इसके हर के आउकलन के बराबर है तो अब इसका आउकलन करेंगे यह जागा 6x धन 2 गुणा dx बराबर dt तो देखें अंश में इतने के जग टी का हमने क्या माना है वापस मार रख देते हैं तो 5 बटा 6 गुणा log क्या रहा है 3x का वर्ग धन 2x धन 1 यह आ जाएगा यह आ गया i1 तो इस प्रकार हमें i1 प्राप्त हो गया अब i1 का मान मिला है फिर इसी प्रकार i2 भी हल करेंगे तो i2 के लिए हल करने पर i2 के लिए हल करने पर i2 बराबर के आएगा यह हो जाएगा 11 बटा 3 समा कलन dx बटा 3x का वर्ग धन 2x धन 1 अब दोस्तों हमें क्या करना है यहाँ पे देखिए इसका हल करने के लिए पूर्ण वर्ग बनाना पड़ेगा तो 11 बटा 3 गुणा 1 बटा 3 यहाँ से मैं उभैनिश लूँगा हल करने के लिए तो dx बटा यह हो जाएगा x का वर्ग x का वर्ग धन 2 बटा 3 x धन 1 बटा 3 यह हो गया तो देखिए 1 बटा 3 बाहर चला जाएगा यह तो यह क्या बन गया दोस्तों यह हो गया 11 बटा 9 समा कलन dx बटा अब यहाँ पे देखिए मैं इसे क्या से लिए सकता हूँ x का वर्ग धन 2 गुणा x गुणा 1 बटा 3 मतलब 1 बटा 3 का वर्ग जोड़ेंगे और 1 बटा 3 का वर्ग घटा देंगे रिण 1 बटा 3 का वर्ग धन 1 बटा 3 यह है अब मैं इसे हल करूँ तो क्या प्राप्त होगा मुझे तो यहां से देखिये देस्टों यहां को गैं 11 बटा 9 समाकलन b x पुरे का वर्ग यह बन गए x का वर्ग धन 2ab धन 2ab धन 2b का वर्ग तो यह बन ग TI x घन 1 बटा 3, पूरे का वरग। नू नू यह क्या हो जाएगा रिन 1 बटा 9, और यहां प्रसेरियों के 1 बटा 3, तो इसे हळल करेंगे तो ज़्या है गाल लसा इनका 9, तो यह हो जाएगा रिन 1 धन, यहांपर से 3 यह दो धन 3, अब यहां पर से कौन सा सूत्र लग रहा है दोस्तों हल करने के लिए से तो समाकलन 1 बटा x का वर्ग धन a का वर्ग dx इसका हल क्या होता है 1 बटा a गुणा 10 inverse x बटा a धन c यह होता है इसका हल तो इस रूप में इसका हल कर देते हैं i2 बराबर i2 बराबर क्या मिल रहा है देखिए i2 बराबर 11 बटा 9 गुणा 1 बटा a के जगा पे करनी 2 बटा 3 तो 3 यह कम 3 3 9 यह हो गया गुणा 10 inverse गुणा 10 inverse x के स्थान पे गया x धन 1 बटा 3 पूरे का बटा करनी 2 बटा 3 धन c यह है तो यहाँ पर से आ गया 11 बटा 3 करनी 2 10 inverse 3 x धन 1 पूरे का बटा 3 गुणा 3 बटा करनी 2 यह लिख सकता हूँ उपर चला जाएगा धन c तो हमें i2 मिल गया 11 बटा 3 करनी 2 10 inverse 3 x धन 1 बटा 3 से 3 कड़िया और यह आएगा कर बटा में करनी 2 धन c तो i2 का मान ही आ गया अब इस i2 का मान को मैं समी करन 1 में रख देता हूँ तो समी करन 1 से देखिए समी करन 1 से i1 i बराबर क्या था i1 देखिए i1 रिण i2 था i1 का मान का है 5 बटा 6 लॉग में तो यहां से मान रख देता हूँ मैं क्या आएगा 5 बटा 6 लॉग क्या है दोस्तों देख लेते हैं 3x का वर्ग धन 2x धन 1 है तो 3x का वर्ग धन 2x धन 1 रिण 11 बटा 3 करनी 2 10 इन वर्स 10 इन वर्स 3x धन 1 बटा करनी 2 धन C यह आएगा धन्यवाद दोस्तों आज शकरतों आपको वीडियो पसंद आया है